कोरोना के नए वैरिएंट omicron की दस्तक के साथ ही देश में संक्रमण के मामले धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। बीते 24 घंटे में 9000 से ज्यादा लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए, जबकि 477 लोगों की मौत हो गई। वहीं 8000 लोग स्वस्थ भी हुए। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक देश में कोरोना के निन्यानवे हजार सात सौ तिरसठ सक्रिय मामले दर्ज किए गए हैं। बुधवार को जारी आंकड़ों की अपेक्षा एक्टिव केस में थोड़ी बढ़ोतरी दर्ज की गई है। वहीं तीन करोड़ चालीस लाख सैंतीस हजार चौवन लोग ठीक हो चुके हैं, जबकि तीन करोड़ छियालीस लाख बाईस हजार सात सौ छिहत्तर कुल मामले सामने आए। भारत में अब तक कोरोना के चार लाख उनहत्तर हजार सात सौ चौबीस लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं कोरोना टीकाकरण की अगर बात करें तो देश में 2 दिसंबर तक जारी स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक एक अरब चौबीस करोड़ छियानवे लाख उन्नीस हजार पाँच सौ पंद्रह लोगों को टीका लगाया जा चुका है। इनमें से बुधवार को अस्सी लाख पैंतीस हजार दो सौ इकसठ लोगों को कोरोना की वैक्सीन लगाई गई। वहीं आपको बता दें कि कानपुर में इक्यासी हजार पोस्ट कोविड रोगियों के लिए खतरा है। गाइडलाइन का पालन करेंगे तो संक्रमण से बचे रहेंगे। आपको बता दें कि इस दौरान omicron अभी अफ्रीका और दूसरे देशों में फैला हुआ है। देश में इसका एक भी केस नहीं है, लेकिन omicron का संक्रमण आता है तो शहर के इक्यासी हजार पोस्ट कोविड रोगियों को सबसे अधिक खतरा है। इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग सतर्कता बरत रहा है। वहीं आपको बता दें कि इसी के साथ पोस्ट कोविड रोगियों का इलाज कर रहे डॉक्टरों ने भी चेताया कि हर हाल में कोविड गाइडलाइन का पालन जरूर करें और भीड़ भाड़ वाले इलाकों में बेवजह न जाएं। चालीस फीसदी पोस्ट कोविड रोगियों में अभी भी सांस की दिक्कत बनी हुई है। बात करेंगे जनपद saharanpur की, तो आपको बता दें कि जनपद saharanpur में अभी भी सक्रिय मामलों की संख्या दो है। वहीं आपको बता दें कि बीते लगातार तीन महीने से जनपद में एक भी संक्रमण की पुष्टि नहीं हुई थी, लेकिन अब जनपद में दो सक्रिय मामले हैं और लगातार डेंगू के केसेस भी बढ़ रहे हैं। अब डेंगू के केसेस की अगर हम बात करें तो पाँच सौ सैंतालीस अब एक्टिव केस हैं जो डेंगू के हैं, इसीलिए हम सभी को अभी भी सावधानी बरतनी है, सा-, स्वच्छता का ध्यान रखना है, साफ सफाई का विशेष ध्यान रखना है, कोरोना से बचाव हेतु टीकाकरण भी ज़रूर कराना है। अगर आज का अपडेट आपको पसंद आया हो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज का अपडेट आपको कैसा लगा।